इसकार एकि बोले क्या पूछना चाहते हों महराज जी मेरी आज तक पक्की नोकरी नहीं लगी है कोई आज तक पक्की नोकरी नहीं लगी तो हमका करें तुमने पढ़ाई की जी किदे करी इम्-TREK in computer science पत्नी एंगे बोलो जड़ते हैं कि के लिए ना पत्नी नहीं नहीं कि नहीं लुपने साइब रह पत्न और तुम नहीं पत्नी को नहीं पटा पाये वे तक तुम नौकरी करके करोगे क्या भालो गरत करहूँ क्या यां पत्नी का काजुल सर्मा काजुल सर्मा तो आपकी पत्नी इतनी खतन नाग है जी नहीं पत्नी इतनी खतन नाग है कि आपकी जी हिटलर है तेरी के काजुल सर्मा तो दूसरी साथ ही कर वाद है जी के छोड़ने के मूड में ही आये हो जी जी तो आप ये कैसे जानते हो कि मैंने आप आप तो जो गया थे कि मेरे बारे में कोई नहीं बता सकता आप तो ऐसे से बैटे-बैटे सोच रहे थे हुआ नहीं पक्का आपसे क्या चुपाया आज तक कुछ भी नहीं चुपाया आपसे दनवाद तो मैं कहता हूँ कि समस्टा का समाधान होगा आपकी काजूल आपको प्राप्त होगी आफसी रिवाद है और तलाग 99 परसंट नहीं होगा अच्छा मैं उसकी पिछली लाइफ के बारे में जानना चाहता हूँ शादी से पहले की लाइफ की तो क्या करूं बताओ पर्चिम मैंने लिखा है भाईया ये पर्ची छोड़ गाए कोई दुकान के जुगा सट्टा वाले जल्दी में ये बिटिया करो ली पढ़ा ली लो देखो भाईया ये पर्ची किसकी है हम जहीं भूल गाए क्या पर्ची नहीं देए हमने अगरी टंगी रही यहां पर क्या पूछना चाहिते हैं उसकी लाइफ के वर बोलो हम भाई बता दें आप जो कहो में बता दूँ बताईए वो इतनी अग्रेसिव क्यों है और शादी से पहले उसका अगर कोई अफैर हो तो तो का तुम तुमार नहीं था पक्का पक्का मार मार के भूद बना दूँगा तुम जैसे बहुत आउत हैं जरूरी है कि तुम साटिपिकेट दे तो तो ही प्यार है जब तुम गलत होगे तो फिर बो भी गलत होगे और तुम साही हो तो मैं गारंटी देता हूँ कि तुमार जिन्दगी में भी गलत नहीं आएगा कभी कोई भी नहीं आज़ता हो किस दीके में नहीं आएगा जो जैसा होता है उसको उसा ही मिलता है ये नोट कर दें मैं कह रहा हूँ यह वार ज़िए आप गलत हैं तो आपके साथ में भी गलत होगा और जिस दिन आप किसी पर गलत कर रहे हैं तो आपके घर पर भी गलत करने वाला पैदा हो गया है मस हो चूँक है मैं ही दुमागदार हूँ मैं ही तेज हूँ मैं ही किसी को लूट लूँगा तो तुम्हाए घर पर भी लूटने बाला बी कोई दूसरा पैदा हो चुका है तो क्या चाहिते हो मैं एक दरपा बोल दू कि वो कर्रेक्टन लेस है नहीं हो क्या चाहिते हो उन से पैसा दिया तो हम ज़ो बोल तौब दूमे कि मेरी जिन्दिगी तरी तबाहिं क्यों हो तबाहि इसलिए हो गई कि तुने वाइं W सेटिंग मूड पर लगाते फंसल सेटिंग लोड पर ले आते तो आपकी पत्मी आपके पक्ष में लती आप बिगर सेटिंग के चलाते रहे तो उचली गई ने गलत के रहूं बताईए हम लोग भी कोई भी चीज खरीदते हैं इसको थोड़ा गलत समझ रहे होंगे आप लोग मेरी बासा को सेटिंग करना चाहिए सेटिंग मूड पर जाना चाहिए सेटिंग का जमाना है बिग्ञान भी कहता है कि किसी भी इंतर को चला तो सेटिंग पहले करो ऐसी कोई बात मत करो पत्नी के बीच में कोई रहस छुपाना नहीं चाहिए पार दरसी रख दीजिए जिन्दिगी में रिस्ता नहीं तूटे गाए मैं गायन्ती देता हूँ यदि आप पत्नी से छुपाओगे पती पत्नी छुपाएंगे तलाग 99% होगा इसलिए साधी की है पूर में तुम क्या थे वो क्या थे वो संक्राब रहके बंद कर दो क्योंकि इसके पहले नहीं जानते थे कि तुम मिलोगे और तुम नहीं जानते थे कि तुम बो मिलेगी इ शादी के बाद का बता दिजेए नहीं शादी के बाद आप गलत नहीं हूँ वह पका की बाद है बबब में आप नहीं हूँ और जब आप नहीं हैं तो अगले बेक्ती ने गल्ती किया ult़े प्राचत तो इसको करना भी पड़ेगा जो तुम चाहेते हो कि मैं जो बता दूँ कि पहले क्या था बरत्वान भी क्या है तो यह लाइब जा रहा है और समझ दिसा न्यूज पर चल रहा है दिसा चैनल पर तो इसलिए मैं टिकर टिपड़ी नहीं कर सकता हूँ यदि यही जानना है तो पत्नी को लिआओ पर मैं दोनों को बता दूँ